गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स आज का हमारा विषय है पत्र लेखन, यानी पत्र लिखना। हमने आपको पहले दो प्रकार के पत्रों में भी बताया था कि पहला इसकी दो काइंड्स होती हैं, औपचारिक और अनौपचारिक। फिर हमने इन तीन पत्रों को तीन प्रकारों में बांट लिया था। पहला विद्यालय से संबंधित, दूसरा शिकायती पत्र, तीसरा सगे संबंधियों से संबंधित। पहला हमने आपको विद्यालय से संबंधित पत्र का प्रारूप सिखाया, दूसरे वीडियो में हमने शिकायती पत्र से संबंधित प्रारूप सिखाया। आज हम सिखाएँगे सगे संबंधियों से संबंधित पत्र लिखने का प्रारूप। देखिए इसके एग्जाम्पल, सगे संबंधियों से संबंधित पत्र कैसे होते हैं। जैसे अपनी माता को पत्र लिखो जिसमें उनके स्वास्थ्य के बारे में पूछा गया हो। दूसरा ऐसा उदाहरण हो सकता है, कुसंगति से बचने की प्रेरणा देते हुए छोटे भाई को पत्र लिखिए। तीसरा हो सकता है इसका एग्जाम्पल, वार्षिकोत्सव का वर्णन करते हुए चाचा जी को पत्र लिखिए। ये सब पत्र जो है सगे संबंधियों को लिखे जाते हैं। इसमें माता को, भाई को, चाचा को, दोस्त को, रिश्तेदारों को, ये सभी सगे संबंधियों से संबंधित होते हैं। इस तरह के पत्र जो है उनका प्रारूप कैसे होता है? सबसे पहले पता यानी एड्रेस, उसका पता जिसको आपको पत्र लिखना है, यानी जिस किसी को भी आपको उसका पत्र लिखना है। देखिए हमें जिसको पत्र लिखना है उसका एड्रेस, ये काल्पनिक पता है, आप उसका वो पता लिखेंगे जहाँ पर आपको भेजना है। हमने लिखने है एक काल्पनिक पता, कमला कॉलोनी, फिर उस जगह का, गांव का, शहर का, स्थान का नाम लिखेंगे। लिखा हमने जैसे करनाल। उसके बाद देखिए विषय हम जो होते हैं, हमने विद्यालय वाले में शिकायती पत्र में विषय लिखा, जबकि सगे संबंधियों को लिखे जाने वाले पत्रों में विषय नहीं लिखना होता, इसमें विषय नहीं लिखा जाता। उसके बाद हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं संबोधन से। संबोधन मीन्स ये अगर माता जी को लिखा है तो आदरणीय माता जी, या फिर चाचा जी को लिखा है तो आदरणीय चाचा जी। इस तरह से संबोधन लिखने के बाद अब अब आगे विषय के अनुसार आठ दस लाइनों में हम लिखते हैं। उसके पश्चात आठ दस लाइन कंप्लीट होने के बाद एंड में आपका सुपुत्र, आप प्रिय मित्र, ऐसे करके हम इसका अंत करते हैं। उसके बाद यहाँ पर अपना नाम, जैसे मैंने क ख ग लिख दिया, यहाँ आपको अपना नाम लिखता है। एंड में हमें अपना पता लिखना होता है।
हमारा एड्रेस। ये हम कभी कभी ऊपर भी लिख सकते हैं अगर लिखना चाहें तो। और अगर इस एड्रेस को हम ना लिखें तो भी चलेगा, ये गलत नहीं होता, लेकिन एंड में हमारा पता लिखा जाता है। धन्यवाद।